हाई बच्चों टेंचन नहीं लेने का आ गया हूंग है लगाने आपकी फिजिक्स की क्लास फिजिक्स शाला तो फिर्स्ट एर में हम पर रहेते इंस्टनियस वेलाउसिटी एन एक्सिलरेशन पिछले लेक्चर से अगर आपसे मिस हो गई है तो लिंक डेस्क्रिप्शन बॉक करेंगे धीरे धीरे जैसे जैसे हम आगे बरते हैं आज बस हम बेसिक्स पे रहेंगे तो शुरू करते हैं पहले वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए दोस्तों के साथ चैनल को सब्स्राइब कीजिए और वीडियो को आखिर तक जरूर देखे तो questions कैसे आती है instantaneous velocity और acceleration से तो चलिए शुरू करते हैं पहला question अगर आपको मैं बताओ कि अगर x होती है बराबर a plus b t square x होती है बराबर a plus b t square यहाँ पे x क्या है यहाँ पे x है displacement x होती है displacement और t क्या होती है आपको पता है आप बोलोगे sir हमें पता है t होती है time t होती है time और a और b है constants a और b है constant जहाँ आप पे a की value आपको दी हुई है 8.5 और b की value आपको दी हुई है 2.5 8.5 और 2.5 आप से सवाल पूछा गया है कि जब time 0 seconds है और जब time 2 seconds है जब time 0 seconds है और जब time 2 seconds है आप निकालिए instantaneous velocity आप निकालिए instantaneous velocity instantaneous velocity आप निकालिए कैसे निकालेंगे हमने पिछले lectures में परहा है instantaneous velocity क्या होती है dx upon dx by dt हमने परहा है और वो कैसे आती है अगर आपको जानना है dx by dt कैसे आती है तो पिछले lecture देख लीजिए आपको help मिल सकती है तो हमें पता है होती है dx by dt instantaneous velocity होती है dx by dt तो differentiate हम करेंगे पिछले lectures में हमने differentiation की formulas भी जान ली थी तो d by dt a plus bt square a plus bt square अब a plus bt square अब हम क्या करेंगे बीच में है plus तो यह differentiation दोनों को करेंगे d by dt of a plus d dt of bt square यह differentiation की एक property है कि अगर बीच में plus हो तो दोनों separately differentiate हो जाते है अच्छा अब हमने क्या परा था d by dt of any constant is equal to 0 d by dt of any constant is equal to 0 पिछले lecture में हमने जान लिया था तो यह term तो हो जाएगा भाई 0 और यह क्या बचेगा b constant है तो बाहर आजाएगी b constant है तो बाहर आजाएगी d by dt t square अब देखिए अब ध्यान से देखिए अब ध्यान से देखिए इसको अच्छा तो यह क्या बन जाएगी b अच्छा d dt of t square हमने क्या परा था d dx of x to the power n होती है बराबर n x to the power n minus 1 तो यहाँ पर क्या होगी 2t to the power 2 minus 1 यानि कि आपको जवाब मिलेगा twice dt यह आपको मिल गए instantaneous velocity अब आप से पुछाएए कि जब time 0 seconds है और जब time 2 sec है जब time 0 second है और जब time 2 seconds है तो जब time होगी 0 seconds आजर से बात है velocity भी होगी 0 seconds क्योंकि t की value हो जाएगी 0 और जब time होगी 2 seconds जब time होगी बराबर 2 seconds तो velocity कितने होगी आप बोलोगे velocity होगी 2 into B की value हमें दी वही थी 2.5 B की value हमें दी वही थी 2.5 2.5 into 2 तो आपको जवाब मिल जाएगा 10 meter per second 10 meter per second ऐसे आप निकाल सकते हैं तो अगर आपसे पुछा जाता कि average velocity निकालो अगर आपसे पुछा जाता कि average velocity निकालो होती है क्या होती है total change in displacement upon total change in time total change in displacement upon total change in time तो displacement कौन दो time के बीच होई है from t is equal to 0 second to t is equal to 2 second from t is equal to 0 second to t is equal to 2 second इन दो time interval के बीच होई है displacement अब पहली initial position change in displacement कितनी होगी final minus initial वही होगी ना change in displacement तो इनिशेल कितनी है आपकी तो टाइम के जगा बैठ जाएगी आपकी 0 तो A रह जाएगी आपकी A A plus B into 0 square ultimately होगी आपकी A और A की value हमें कितनी दी हुई थी A की value हमें दी हुई है 8.5 अब अगली कितनी है position अगली position है जब time होती है 2 second यानि कि A plus B into 2 square यानि कि A plus 4B A plus 4B A plus 4B अब हम क्या करेंगे average velocity निकालेंगे average velocity कैसे निकालेंगे x1 minus x2 upon x1 minus x2 upon x2 minus x1 upon x2 minus x1 upon t2 minus t1 final position minus initial position final position minus initial position वो आपको देगी displacement तो displacement आपको मिल गए x2 minus x1 और time interval होगी t2 minus t1 तो कितना मिलेगा आपको A plus 4B minus A upon 2 minus 0 A और A चले जाएंगे dating में 4B upon 2 यानि कि आपको मिलेगी 2B और B की value हमें पता है 2.5 तो answer हो जाएगा हमारा 5 meter per second तो ऐसे हम निकालेंगे average velocity अब अगली question करते है अगला question कैसा है अगला question कुछ इस तरह से दिया हुआ है अगर आपको दिया जाए कि अगर displacement है 3T plus 4T cube plus 5T square 3T plus 4T cube plus 5T square आप से सवाल पुछा गया आप से सवाल पुछा गया कि पहले तो पहले तो instantaneous velocity निकालो बाद में हम सोचेंगे average निकालना है क्या निकालना है क्या ने निकालना है पहले instantaneous निकालो किस टाइम पे T is equal to 3 seconds पे T is equal to 3 seconds पे आप निकालो instantaneous velocity आप कैसे निकालोगे आपको पता है instantaneous velocity होती है dx by dt यानि की d by dt 3T plus 4T cube plus 5T square बाप रे हो गया अब क्या करेंगे आप हमने पिछले सम्में भी देखा है कि distribute हो जाती है यानि की d by dt of 3T plus d by dt of 4T cube plus d by dt of 5T square तो यह हमने जान लिया है अब क्या करेंगे जितने भी constant से सबको आप बहार ले आए यानि की 3 d by dt of T plus 4 d by dt of T cube plus 5 d by dt of T square अब हमें पता है क्या करना है आप कुछ देखने का ही जरूरत नहीं है एकदम हमें पता है हमें पता है d by dt of T कितनी होगी हमने कल परी परी थी परसो पिछले लेक्चर में हमने परी थी dx upon dx होती है 1 तो dt by dt होगी 1 तो हो जाएगी आपकी 3 प्लस T to the power 3 हमने पराथा d by dx of x to the power n होती है बराबर n into x to the power n minus 1 होती है गी नी अच्छा तो क्या होगी 4 into 4 into 3 to the power 3 T into T to the power 3 minus 1 3 into T to the power 3 minus 1 अब आगे वाली देखते है क्या है प्लस 5 into d by dt of T square तो हमें formula अगर put कर दे तो क्या मिलेगा हमें मिलेगा 5 into 2 T to the power 2 minus 1 according to formula of differentiation है की नहीं बच्छो हाँ है अच्छा अब put कर दीजे़े क्या होगी 3 plus 12 T square plus 10 T 3 plus 12 T square plus 10 T अब हमसे किस time पे मांगा गया है किस time पे हमें निकालने बोला गया है हमें निकालने बोला गया है T is equal to 3 seconds तो हमें पता है बच्छो क्या करना है हमें T के जगा 3 बेठा देना है तो 3 plus 12 into 3 square यानि कि 9 प्लस 10 इंटो 3 इसको solution कीजेगा आपको जवाब मिल जाएगा अब अगली question देखते है कैसे आते है अच्छा अब आप से वही बोला गया कि आप अभी अब निकालो average velocity अब आप से पुछा गया हमें पता है x1 हम निकालेंगे x2 यानि कि initial और final हम निकालेंगे positions initial position और final position हम निकालेंगे दोनों के बीच की difference हमें क्या देदेगी हमें देदेगी displacement और time तो हमें time interval पता चली जाएगा t2 माइनस t1 यह हो गई t1 यह होगी t2 तो x1 कितनी होगी x1 कितनी होगी जब time है 0 यानि कि 3 3 into 0 plus 4 into 0 plus 5 into 0 क्या होगी 3 into 0 कितनी होती है आपको भी पता है मुझे भी पता है 0 0 0 तो हो जाएगी आपकी 0 अब x2 x2 कितनी होगी जब time है 3 seconds जब time है 3 seconds यानि कि हम निकालेंगे 3 into 3 plus 4 into 3 cube plus 5 into 3 square सही है अब 9 plus 27 into 4 कितनी होती है देख लिजेगा प्लस 5 into 9 यानि कि 45 अच्छा 3 cube होती है 27 27 into 4 होती है आपके 108 तो 108 अब इसको जोर दीजे जोर घटाए कर दीजे आपको पता चल जाए कितना होगा कितना होगा 117 117 और 45 किती होगी 12 162 तो आपको position मिल गई 162 अब अब आप कैसे निकालेंगे average velocity आपको पता है average velocity होती है x2 minus x1 upon t2 minus t1 तो x2 मतलब 162 और 0 तो 162 minus 0 और 3 minus 0 यानि कि t2 minus t1 तो इसको solution करके आप जवाब अराम से निकाल सकते हैं तो इसी दरा के question आते है और भी question देखते है कैसे आते है चलिए अगली question में जाते है तो अगला question क्या आता है चलिए मानते है x is equal to होती है 40 square minus 15t plus 25 40 square minus 15t plus 25 आप से पहला सवाल ये पूछा गया कि पहले तो बताओ पहले तो बताओ instantaneous velocity कितनी होगी at time is equal to 0 instantaneous velocity कितनी होगी at time is equal to 0 आप क्या बोलोगे आप बोलोगे हमें पता है dx by dt यानि की होती है बराबर d by dt 4t square minus d by dt 15t plus d by dt 25 ये तो बच्चा हो जाएगा 0 क्योंकि d by dt हम constant होती है बराबर 0 तो इसको हम strike off कर देते हैं तो अगली क्या रहती है 4 into अब d by dt of t square d by dt अच्चा simplify कर देता हूँ d by dt of t square minus 15 d by dt of t d by dt of t सारे जो constants है वो हमने बाहर ले आए अब d by dt of t square अब तक तो आपको हाथ में बैठी चुका होगा तो क्या होगा 4 into 2 into t minus 15 और d by dt of t होती है 1 तो क्या रह जाएगी आपकी 8 t minus 15 8 t minus 15 ये आपको मिल गई velocity instantaneous अब कप पुछा गया आप से t is equal to 0 यानि कि t के जगा बैठ जाएगा 0 तो velocity कितनी हो जाएगी velocity हो जाएगी 8 into 0 minus 15 यानि कि minus 15 meter per second minus 15 meter per second अब आप से एक interesting सवाल पुछा गया अब आप से एक interesting सवाल पुछा गया कि किस time पे किस time पे at which time at which time velocity becomes 0 at which time velocity become 0 अब velocity क्या कितनी है हमने differentiate करके पाया था velocity होती है dx by dt यानि कि हमने पाया था 8t minus 15 ये हमने just अभी निकाला था तो अब velocity 0 कब होगी velocity 0 कब होगी जब ये term यानि कि velocity बराबर हो जाएगी 0 यानि कि time कितनी होगी time होगी 15 upon 8 seconds 15 upon 8 seconds तो ये हमने जान लिया ऐसे करना है अब इसी में अगर आपको average velocity निकालने बोला जाए from t is equal to 0 to t is equal to 2 t is equal to 2 seconds from t is equal to 0 seconds to t is equal to 2 seconds कैसे निकालोगे आप average velocity अब तक तो आपको हाथ सेट हो ही गया है आप निकालोगे पहले x1 x1 कितनी होगी जब time होगी 0 यानि कि 4 into 0 minus 15 into 0 plus 25 यानि कि 25 meters अब x2 कितनी होगी x2 होगी जब time होगी बराबर जब time होगी बराबर 2 seconds तब 4 into 2 square minus 15 into 2 plus 25 तो क्या होगी 4 4 16 minus 30 plus 25 तो हो जाएगी बराबर 35 41 minus 30 यानि कि 11 41 minus 30 यानि कि 11 अब x2 minus x1 simple सी बात है x2 minus x1 simple सी बात है तो average velocity कितनी होगी x2 minus x1 upon t2 minus t1 यानि कि 11 minus 25 upon 2 minus 0 तो यहाँ पे आपको जवाब मिल जाएगा बहुत ही आसान है ऐसे numericals करना बहुत ही आसान है ऐसे numericals करको करना अब आज हमने basic सी questions जान लिए है ऐसी basic questions आती है boards में अच्छा अब competitive section भी करेंगे जैसे जैसे हम आगे बरते हैं जैसे जैसे हम और भी चीज जानते हैं इस chapter के बारे में motion in a state line के बारे में तो तब तक के लिए आपको channel के साथ बना रहना होगा वीडियो को share करना होगा दोस्तों के साथ channel को subscribe करना होगा तो कीजिए जल्दी से जल्दी और class की घंटी को बजा दीजिए हम चलते हैं तब तक के लिए बाल